Taiwan pink guava अमरूद अपने फलाव और शानदार फल के लिए जाना जाता है। पिंक इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये अंदर से हल्का सा पिंक कलर का होता है। एक पौधे में फल कितना होगा? बारह किलो, पंद्रह किलो। ये सघन बागवानी है। ये बीच का लाइन बाई लाइन डिफरेंस आठ नौ फीट का है और पौधे से पौधे की दूरी छः फीट है। मतलब चौवन स्क्वायर फीट पे एक पौधा है और लगभग एक एकड़ में एक हज़ार पौधे, ए, आठ सौ पौधे लगे हुए हैं। और दस किलो से भी डिवाइड करते हैं तो लगभग आठ हज़ार किलो माल हो जाता है। आठ हज़ार छोड़िए, सात हज़ार छोड़िए, पाँच हज़ार किलो माल तो होगा। अब पाँच हज़ार किलो माल की कंडीशन क्या होगी? अगर तीस रुपये भी बेचते हो आप, कम भाव बता रहा हूँ मैं, मार्केट में पचास और साठ चल रहा है। अगर आप तीस किलो भी बेचते हैं, तीस रुपये किलो, तो आप समझिए कितने का हो रहा है, डेढ़ लाख रुपए का माल हो रहा है एक एकड़ में। आपकी लागत क्या आ रही है? लगाने के बाद कोई लागत नहीं है। जो इंटरक्रॉपिंग में फसल होती रहती हैं उनसे ही उसको खाद और पानी मिलता रहता है। इसमें भी इंटरक्रॉपिंग में गेंदा की खेती थी, जिसने भी बढ़िया प्रॉफिट दिया है किसान भाई को। तो साथियों, अगर आय बढ़ाना है तो आपको थोड़ा सा इन क्रॉपों की ओर भी जाना पड़ेगा। ऐसा नहीं है किसी एक फल को अपन एक पौधे को देख रहे हैं। ये दो ढाई एकड़ का बगीचा है, जो किसान भाई आज मिले नहीं, इनसे बात हुई मेरी, लगभग तीन से चार लाख रुपए का माल वो बेच देते हैं। ये देखिए, जहाँ आप देखेंगे वहाँ अमरूद ही अमरूद मिलेगा। तो साथियों, इंटरक्रॉपिंग में ज़रूर फसल मिल जाएगी। आप देखिए, गेंदा के भी अच्छे भाव मिल जाते हैं। अभी तीनों सीजन लेकर गणेश जी से शुरू हुआ था, आपका नवदुर्गा निकल गया, दीपावली निकल गया और अब ये बिल्कुल एंड की ओर है। तो दोनों ओर से फ़ायदा है। इतना आपको गेहूँ चने की फसलों में आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा। और ये कम से कम पंद्रह दिन से टूट रहा है और ये घर से ही चला जाता है, अमरूद में कोई दिक्कत नहीं है। तो साथियों, थोड़े बहुत में आप ट्राई ज़रूर करें बागवानी को। नींबू लगा सकते हैं, मौसम भी बहुत अच्छी है, मौसम भी कहीं भी हो जाती है। धन्यवाद साथियों। और कोई जानकारी चाहिए या मेरी कोई जानकारी में त्रुटि है तो आप मुझे कमेंट्स करें, तो इससे मेरा भी नॉलेज बढ़ेगा और आपका भी नॉलेज बढ़ेगा। धन्यवाद साथियों। आप देख रहे हैं Desi Kheti Wadi YouTube channel, like share subscribe करते रहिए। धन्यवाद साथियों।